Hello everyone, my name is Naz and I welcome to you in my channel NAZ PATHSHALA. Expert in speaking English in 15 days English series with me. आज का जो हमारा DAY11 है इसमें मैं टू भी कंटिन्यू करूंगी जो मैंने DAY10 के अंदर जो है WEATHER VOCABULARY का पार्ट फर्स्ट लिया था। तो आज हमारा जो DAY11 है उसका पार्ट सेकंड WEATHER VOCABULARY। तो आज के हम वीडियो में देखेंगे WEATHER VOCABULARY जो पार्ट सेकंड के अंदर कि हम किस तरीके से जो है वेदर को एक्सप्लेन कर सकते हैं in English. So let's start. Heat wave, extremely hot, बहुत ज़्यादा जब गर्म लहरें चलती है। आपने स्पेशली देखा होगा कि जब गर्मी का सीज़न होता है या समर का जब टाइम होता है तो बहुत ज़्यादा गर्मी चलती है, लुएँ चलती है, जिसे हम कह सकते हैं, जो हमारे यहाँ पर लैंग्वेज में लुएँ बोलते हैं, जिसे लू चलना। तो हीट वेव जो बहुत ज़्यादा इतनी तेज़ गर्मी के साथ जो है हवाएं चलती है, बहुत ज़्यादा गर्म लहरें जो चलती है, उसे हम क्या कहेंगे? Heat wave. Next, humidity, moisture in the air. हवा में जो नमी होती है या गीलापन होता है, स्पेशली आप देखो जब बारिश हो रही, हो रही हो लेकिन इतनी कुछ खास बारिश ना हो, हल्की फुल्की बारिश हो, तो हल्की फुल्की बारिश के बाद जो एक माहौल बन जाता है बहुत ज़्यादा नमी के साथ, जिसे हम उमस भी बोलते हैं। ह्यूमिडिटी मतलब जो उमस भी होता है। अगर आप स्पेशली बारिश के सीज़न में इस सीज़न को देख सकते हैं, इस माहौल को, जब बहुत ज़्यादा जो है मॉइस्चर होता है, हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा पसीना सा आता है, बहुत ज़्यादा गीलापन सा नज़र आता है। तो चाहे हम कितने भी नहा लें, धो लें या कोई भी सिचुएशन क्रिएट कर लें, लेकिन ये जो मौसम ही ऐसा है जिसे हम ह्यूमिडिटी बोलते हैं, जो बहुत ज़्यादा माहौल के अंदर या हवा के अंदर मॉइस्चर होता है, गीलापन, that is called humidity. Next, hurricane. Hurricane जो होता है एक ट्रॉपिकल स्टॉर्म होता है with strong wind and rain. बारिश और हवा के साथ जो है तूफान आना। हेरिकेन जो होता है वो स्पेशली जो ट्रॉपिकल रीजन वगैरह होते हैं वहाँ पर जो है ये तूफान अक्सर देखा जाता है। ये एक स्टॉर्म का नेम है, तूफान जिसे हम कहते हैं। इस तूफान का नाम जो है हेरिकेन दिया गया है, जो हमेशा तेज़ हवाओं के साथ बारिश भी जो है साथ में लेके आता है। तो अक्सर हमारे यहाँ पर भी ये चीज़ जो है देखी जा सकती है कभी कभार कि जो है बहुत तेज़ी हवा के साथ जो है बारिश होना, तब हम उस कंडीशन में या उस वर्ड में क्या बोलेंगे? हेरिकेन।
Lightning, electrical discharge and flash between a cloud and the ground. बादल और ज़मीन के बीच में जो बिजली चमकती है, ठीक है, इन सिंपल वे में लाइटनिंग का मीनिंग होता है बिजली चमकना। जो अक्सर आपने देखा होगा एक इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होता है आसमान में जो तेजी के साथ चमकता है, आसमान और ज़मीन के बीच में बहुत तेजी के साथ एक रोशनी सी जो नज़र आती है, जिसे हम हमारी लैंग्वेज में बिजली चमकना कहते हैं, तो उसको हम इंग्लिश में क्या कहेंगे? लाइटनिंग। लाइटनिंग का मतलब बिजली चमकना। Next, overcast. The sun is visible, no sun is visible. तो आसमान में जो है बिल्कुल भी, जब आसमान में जो है बिल्कुल सूरज नज़र नहीं आता है, सन नज़र नहीं आता है, उस कंडीशन को हम क्या कहेंगे? ओवरकास्ट। जब कभी भी आपने देखा होगा बारिश का सीज़न जब आने वाला होता है या मौसम जिसे हम कहते हैं ख़राब हो गया है, तो हम उस सीज़न को क्या कहेंगे? जब हमें आसमान में बिल्कुल सूरज नज़र ही नहीं आता है, तब हम उस सिचुएशन को क्या कहेंगे? ओवरकास्ट। ओवरकास्ट का मतलब बिल्कुल भी आसमान में जो है सूरज का नामो निशान ही नहीं है, तब हम कहेंगे overcast. Next, rainy. Water that falls to earth. आसमान से पानी बरसना या फिर इन सिंपल वे बारिश होना। तो रेनी सीजन जो होता है, रेनी सीजन का मतलब होता है बारिश होना। जिन दिनों में जो है अक्सर हर जगह जो है बारिश होती है, उस मौसम को हम क्या कहेंगे? रेनी। और इन सिंपल वे हम रेन भी इसे बोलते हैं। रेनी जो है इसका एडजेक्टिव वर्ड है, तो ये जो है रेन से मिलकर रेनी बना है। तो ये एक सीज़न को शो करता है कि जब कभी भी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही हो कहीं जगह, तो आप बोलेंगे रेनी सीज़न। मतलब बहुत ज़्यादा जो आसमान से जब बारिश गिर रही होती है, उस सिचुएशन को हम कहेंगे rainy. Next, raining cats and dogs. ये जो एक फ्रेज है, इसमें हमें क्या मतलब समझ में आता है? इसमें raining heavily, raining cats and dogs का मतलब रेनिंग हैवीली, बहुत ज़्यादा तेज़ी से जब बारिश होती है तो उस सेंटेंस को हम इन सिंपल वे में बोल सकते हैं रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स। यहाँ ये मतलब नहीं है कि बारिश जो है बिल्ली और कुत्तों से जो है भाग रही है, मतलब उन लोगों की बारिश हो रही है, बिल्कुल भी नहीं। मतलब बहुत ज़्यादा जो है बारिश जब हो रही हो बाहर, तो आप इन सिंपल वे में बोल सकते हैं रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स। तो इसका सिंपल वे में एक ही मतलब निकलेगा कि लगता है बाहर जो है बहुत ज़्यादा तेज़ी से जो है बारिश हो रही है। Next, sunny.
The gassy star, gassy star means in simple way में जिसे हम सन कहते हैं। That warming the earth heating, जो हमेशा जो है अर्थ को, हमारी ज़मीन को जो है बहुत ज़्यादा गर्म करता है। मतलब सूरज का तेज़ी के साथ चमकना जिससे अर्थ बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए। सनी जो है सन से ही मिलकर बना है, तो हम क्या कहेंगे जब आसमान में बहुत तेज़ी के साथ अगर सूरज चमक रहा हो और उसकी गर्मी इतनी तेज़ होती है कि उसकी वजह से जो है ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, तो अब हम उस डे को क्या कहेंगे? Sunny day. ओके, हमारे जट मार साहब नहीं, Sunny, okay, not a Sunny Deol. Okay, so that is called sunny. Sunburn, ये तो लड़कियों की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। इवन आज के ज़माने में जो है ये प्रॉब्लम लड़कों को भी कुछ ज़्यादा ही है। अब आप सोच रहे होंगे भला वेदर में ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जो गर्ल्स और बॉयज़ दोनों को हो रही है। तो sunburn, sunburn means painful red and pink skin caused by sun rays. Skin का जल जाना, वो भी सूरज की तेज रोशनी की वजह से। सनबर्न आपने अक्सर देखा होगा, जब हम समर में या कहीं घूमने जाते हैं स्पेशली, तब हम हमारी स्किन की केयर नहीं करते हैं बिल्कुल भी, तो हमारी स्किन, स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाती है। उसमें एक, अ, ब्लैक सा, रेड और पिंक सा जो है वो कलर चेंज हो जाता है हमारी स्किन का सूरज की रोशनी की वजह से, तो उसे हम क्या कहेंगे? सनबर्न। थंडर, थंडर स्टॉर्म, दोनों का मीनिंग ही सेम है। लाउड नॉइज आफ्टर लाइटनिंग, बिजली चमकने के बाद बहुत तेज आवाज़ आना या बादलों का गरजना। आपने अक्सर ये मौसम जब बारिश का सीज़न जब आता है तो आपने अक्सर जो है इस वर्ड को सुना होगा और इस सिचुएशन को भी अपनी लाइफ में ज़रूर फेस किया होगा, जब बहुत ज़्यादा जो है बादलों का गरजना हमें सुनाई देता है और बादलों का गरजना ही सबसे पहला साइन होता है कि बारिश आने वाली है, मतलब मौसम ख़राब हो रहा है या बारिश आने वाली है बहुत जल्दी के साथ, और हो सकता है कोई तूफान वगैरह भी आ जाए, क्योंकि थंडर हमेशा कब आता है? जब बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो जाती है, मतलब बिजली जब बहुत ज़्यादा चमकने लग जाती है, तो बिजली के चमकने के जस्ट बाद जो हमें नेक्स्ट आवाज़ जो सुनाई देती है वो आवाज़ होती है थंडर या फिर थंडर स्टॉर्म की, जिसे हम कहते हैं बहुत तेज़ी के साथ जो है बिजली के साथ गरगराना। जब बहुत ज़्यादा बादलों की गरजने की आवाज़ आती है उसे हम क्या कहेंगे? थंडर या फिर थंडर स्टॉर्म।
नेक्स्ट, टॉर्नेडो और साइक्लोन दोनों का मीनिंग एक ही होता है। ओके, नॉर्मली जो है अगर बात करें स्पिनिंग विंड स्टॉर्म, आपने इन सिंपल वे में सुना होगा टॉर्नेडो या साइक्लोन, जो बहुत ज़्यादा इवन आसाम वगैरह के अंदर सबसे ज़्यादा जो चक्रवात देखे जाते हैं, जो आपने देखा होगा हवा के अंदर जो है बहुत तेज़ी के साथ हवा के साथ जो है राउंड जो है तूफान में जो है घूमता हुआ नज़र आता है, उसे हम कहेंगे टॉर्नेडो या फिर साइक्लोन। जो बहुत तेज़ी के साथ तूफान के साथ हवा के साथ एकदम सर्किल के साथ जो कुछ भी उसके रास्ते में आता है वो घूमते घुमाते उसको साथ में उड़ाते हुए ले जाता है। आपने देखा होगा जो हवा में बिल्कुल तेज़ी के साथ घूमता है, ठीक है, उसे हम चक्रवात भी बोलते हैं इन सिंपल वे में, और टॉर्नेडो या फिर साइक्लोन दोनों का मीनिंग भी एक ही होता है। जब हवा में जो है बहुत तेज़ी के साथ तूफान आता है और वो घूमता हुआ जो है बहुत तेज़ी के साथ जो है स्पीडली घूमता हुआ जाता है, उसे हम क्या कहेंगे? टॉर्नेडो या फिर cyclone. Windy, blowing air outside, बाहर बहुत तेज़ी से हवा का चलना। अक्सर आपने देखा होगा विंटर सीजन के अंदर जब हम हमारे घरों के अंदर रहते हैं और सडनली बाहर जाते हैं तो एक तेज़ी के साथ तीखी हवाएं जो है बाहर चल रही होती है, दैट इज कॉल्ड विंडी। बहुत तेज़ी के साथ जो हवाएं चल रही होती है उसे हम सिंपल वे में क्या कहेंगे? विंडी। ओके, तो आज हमने जो है पार्ट सेकंड के अंदर भी जो है काफ़ी अच्छे से जो है मीनिंग यूज़ किए हैं वेदर के लिए। तो आप पार्ट वन और पार्ट सेकंड दोनों ही जो है अच्छे से वीडियो देखिए। डिस्क्रिप्शन में इसका जो है लिंक दे रखा है, आप आराम से इसको देख सकते हैं। और जो पूरी सीरीज़ है english speaking की 15 डेज english series, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, तो आप उन्हें चाहें तो आराम से देख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप सो आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो जो भी मैंने आपको यहाँ पर जो वोकैबुलरी बताई है, आप उन्हें जो है अपनी डेली लाइफ में जो है यूज़ करें जब भी ऐसी सिचुएशन आपको फेस आए। ये नहीं है कि मैम ने बोला डेली यूज़ करना तो डेली तो आप mosam वो ला नहीं पाएंगे। तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग जब भी आपको ये फेस आए, जब भी आपको मौका हाथ लगे, तो आप इन्हें जो है अपने डेली लाइफ में यूज़ ज़रूर करें, तभी आप जो है इससे हैबिचुअल होंगे और आपको ये अच्छे से लर्न होगा। So I hope so you like this video. Thank you for watching. Please hit the bell icon for more updating videos and subscribe NAZ channel, NAZ PATHSHALA. Thank you so much. Take care. Bye bye and keep continue with my series. Take care. Bye bye.